हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है। और सुबह के आठ बजे हैं और हमारे यहाँ पे आज बहुत ज़्यादा ठंड है और साथ में धूप भी शायद आज नहीं निकलेगी। और आज आपको दोस्तों मैं छोटा सा एक ओवरव्यू आप कह सकते हैं, या फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे मैंने अपने पौधों को Arrange किया हुआ है, जिसके साथ जो सभी पौधों को जितनी सनलाइट चाहिए उतनी ही मिलती है और क्या करना चाहिए अगर आप भी इनको Arrange करना चाहते हो। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को शेयर एंड लाइक भी ज़रूर करिएगा। दोस्तों जो पहला जो पॉइंट है आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे जो पौधे रखे हुए हैं इनके बारे में है। जो ये वाले पौधे हैं ये दोस्तों फुल सनलाइट में बहुत अच्छे से चल जाते हैं और कुछ ऐसे पौधे हैं जो गर्मियों में ज़्यादातर फूल देते हैं, तो इनके लिए ये रह जाता है कि इनको पूरी धूप मिलनी चाहिए और ठंड से थोड़ा सा इसको बचाव रखना चाहिए। इसलिए मैंने इनको दीवार के साथ पूरा रखा हुआ है हाइबिस्कस को, क्योंकि इसको ज़्यादा ठंड जैसे अभी पड़ रही है जिसमें बहुत ज़्यादा ओस पड़ती है वो नहीं होनी चाहिए इसके लिए। और साथ में दोस्तों जो सामने पेटूनियाज़ हैं इनको थोड़ी बहुत अगर ओस मिलती भी रहे इनके लिए सही रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है। और साथ में जो डेलिया एंड पेटूनिया मैंने आपको बताया है, इन सभी को जो फुल सनलाइट भी चाहिए साथ में, जैसे सुबह से लेकर शाम तक इनको पूरी धूप पड़नी चाहिए, जिनके लिए ये जो प्लेस है सबसे ज़्यादा बेटर था। इसलिए मैंने इन सभी को यहाँ पे रखा है, जहाँ पे आप देख सकते हो कोई और पौधा मैंने नहीं रखा है, सिर्फ इनको अच्छे से कंडीशन वो देने के लिए मैंने सभी यहाँ पे लाइन अप किए हुए हैं, इसके साथ सभी पौधों को इक्वली जो सनलाइट अमाउंट है वो मिल सके। और दोस्तों आ जाते हैं इधर, जहाँ पे हमारे पास मैरीगोल्ड पड़े हैं, ऑर्नामेंटल केल पड़ा है, बेगोनिया पड़ा है और कुछ जो मेरे पास आप देख सकते हो कैलेंडुला पड़ा है। और कैलेंडुला के साथ ही मेरे पास जो क्राइसेंथेमम्स हैं, डायंथस है, एंटीराइनम है, जो सभी ल्यूपिन सभी जो पौधे पड़े हैं, इन सभी को दोस्तों मैंने फुल सनलाइट में ही रखा हुआ है। ये भी पूरी धूप में चलने वाले पौधे हैं, इनको भी ज़्यादा शेड पसंद नहीं है। अगर आप दोस्तों शेड में रखोगे तो इनकी लीफी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती रहेगी। ये आप देख सकते हो इसकी भी लीफी ग्रोथ बहुत है, पर अगर मैं इसको शेड में रख दूँगा इसके फूल भी नहीं खिलेंगे और साथ में बहुत ज़्यादा ये फैल जाएगा, जिसका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। इसलिए आप इनको भी धूप में रखें। और अभी दोस्तों हम चलते हैं दूसरी तरफ। जो गुलाब का पौधा है दोस्तों ये मैंने पूरी धूप में रखा हुआ है और बीच में रखा हुआ है, इसको थोड़ी बहुत ठंड भी मिल जाती है क्योंकि ये पौधा झेल लेता है। और मेरे पास स्पेस कम होने के कारण मेरे पास कोई और इसके लिए जगह नहीं थी, तो मैंने इस यहाँ पे रख दिया है। यहाँ पे बहुत अच्छे से चल रहा है, कोई मुझे ऐसी प्रॉब्लम नहीं दिख रही है और फूल भी बहुत अच्छे निकाल रहा है। आप देख सकते हो मैंने कल ही इसकी थोड़ी सी सॉफ्ट प्रूनिंग की है, क्योंकि जो बर्ड्स हैं खिलकर हट गई थी कलियाँ, उनको मैंने तोड़ा है ताकि जो नई शूट्स हैं वो आ सके। अगर यहाँ पे दोस्तों आप देखोगे जहाँ पे मैंने लीलियम्स रखे हुए हैं, गजेनिया रखा हुआ है, ऑलरेडी जो भी पौधे हैं जहाँ पे ब्लूमिंग नहीं हुई है, थोड़े से छोटे हैं, तो मैंने इनको यहाँ पे रखा हुआ है। यहाँ पे जेरेनियम सभी ऐसे पौधे पड़े हैं जिनको कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत धूप नहीं चाहिए रहती है, थोड़ी सी कम धूप चाहिए रहती है। जैसे पेंजी हो गया, स्टॉक हो गया, पेटूनिया हो गया, इनको अच्छे से धूप चाहिए, पर फिर भी जैसे ये सेपलिंग थी इसलिए मैंने इस कॉर्नर में रख दी थी जहाँ पर बहुत कम धूप आती है। सुबह से लेकर शाम तक इनको पूरी धूप नहीं आती है, इनको बारह बजे के बाद सिर्फ दो या तीन घंटे की धूप आती है, जिसमें ये बहुत अच्छे से अभी फूल दे रहे हैं। और अभी क्या रहेगा दोस्तों, मैं इनको थोड़ा सा शिफ्ट करूँगा ताकि इनकी और ज़्यादा ब्लूमिंग हो सके, क्योंकि ये अभी एडल्ट प्लांट्स बन गए हैं। इसलिए आप देख सकते हो सभी जो जेरेनियम हैं और मेरे पेटूनियाज़ हैं और डेलिया हैं, जो सभी पहले सेपलिंग थे वो अभी फ्लावरिंग स्टेज पे आने लगे हैं धीरे धीरे से। और इनको भी हम अभी थोड़ा सा शिफ्ट कर देंगे जहाँ पे इनको सही रहेगा और जहाँ पे ये अच्छे से फूल भी देंगे। तो आप देख सकते हो सभी में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग है अभी, आई होप चालू हो जाएगी। और यहाँ पे ही मैंने एक आइस प्लांट का पौधा रखा हुआ है, इसको धूप या शेड का कोई लेना देना नहीं रहता है, इसको जहाँ मर्जी लगा सकते हैं। और बीच में मैंने एक छोटा सा साइनेरिया का पौधा भी लगाया हुआ है। तो ये आइस प्लांट है, इसमें अभी फूल खिलेंगे जनवरी में जाके, और फूल बहुत ज़्यादा खिलेंगे इस बार, क्योंकि मुझे लग रहा है कि पौधे भी बहुत ज़्यादा मैंने लगा दिए हैं, क्योंकि बीज बहुत ज़्यादा थे, मैंने ऐसे ही उसके बिखेर दिए थे, बाद में ट्रांसप्लांट भी ऐसे ही कर दिया था, इसीलिए देख सकते हो। और ये आ जाता है दोस्तों जहाँ पे सबसे ज़्यादा कम सनलाइट आती है, जो ये वाला कॉर्नर है, इसमें मैंने साइनरेरिया रखे हुए हैं, इम्पेशंस रखे हुए हैं, जिनको पूरी धूप नहीं चाहिए रहती है। साइनरेरिया दोस्तों बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं, पर इम्पेशंस बहुत बे जो आ, बहुत कम ग्रो कर रहे हैं, जैसे इनकी ग्रोथ वो नहीं हो रही है जितनी होनी चाहिए। दो महीने मैंने इनको लगाए हुए हो गए, पर फिर भी इनकी ग्रोथ वहाँ पर ही अटकी हुई है। पर फिर भी चलो थोड़ा बहुत ग्रो कर रहे हैं, इनकी मैं सॉइल चेंज करके देखूँगा। और आप देख सकते हो साइनरेरिया सभी यहाँ पे रखे हुए हैं, और इनकी ग्रोथ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनके लिए कौन सी जो प्लेस है बेस्ट रहती है। सेमी शेडेड एरिया जहाँ पे सनलाइट है छनी हुई आनी चाहिए अगर आए, नहीं तो इसको बिना सनलाइट के भी आप उगा सकते हैं। तो ये मेरे साइनरेरिया हैं जहाँ पे पड़े हैं और सभी बहुत अच्छे से लगभग लगभग ग्रो हो रहे हैं। और यहाँ पे हैं दोस्तों ये वाले पौधे जिसमें कलांचो है, साइक्लामेन है, और यहाँ पे मैंने कटिंग्स लगा के रखी हैं डेलिया की, जो नीचे से मैं प्रून करता रहता हूँ। और ये है पॉइंटसेटिया है, बालसम है, इम्पेशंस बालसम इसको बोला जाता है। जरबेरा आप देख सकते हो, बहुत अच्छा एक मुझे पौधा मिला था नर्सरी से। और ये है, इसकी मैं एक वीडियो बनाई है तो मैं आपको दिखाऊंगा। और इसके साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मिमुलस है, और ये जरबेरा है, ये रनंक्यूलस की सैपलिंग जो मैंने होम ग्रोन बीज से तैयार की थी, उनको थोड़ा सा मैंने स्पेस पे लगा दिया था ताकि इनकी ग्रोथ और ज़्यादा बेहतर हो सके। तो हम इसको बड़े गमले में लगा देंगे। और यहाँ पे है दोस्तों प्राइमूला, यहाँ पे भी बहुत कम धूप आती है। प्राइमूला हो गया, कार्नेशन हो गया और रनंक्यूलस हो गया, तो इन सभी को मैंने यहाँ पे शिफ्ट किया हुआ है। आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये ग्रो कर रहे हैं प्राइमूला, कार्नेशन और जो रनंक्यूलस है। और सामने जो अजेलिया है, इनकी अभी ट्रांसप्लांटिंग करनी बाकी है, और आज या कल शाम तक मैं इसकी कर दूंगा। और यहाँ पे पड़े हैं हमारे पास पेटूनिया। और यहाँ पे आ जाता है दोस्तों थोड़ा सा धूप वाला एरिया, यहाँ पे धूप आती है, पर यहाँ पे मैंने रनंक्यूलस थोड़े से रखे हैं, जो साइनेरिया रखे हैं। साइनेरिया धूप में चल जाता है पर पूरी धूप इसको नहीं चाहिए होती है। और ये प्लेस पे धूप तो आती है पर इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंटेंसिटी की नहीं आती है, इसीलिए आप देख सकते हो रनंक्यूलस रखा है, पेटूनिया रख सॉरी जो साइनेरिया रखा है।
और हाइबिस्कस भी रखा है। और यहाँ पे हैं दोस्तों मेरे डेलिया के पौधे जो मैंने आपको दिखाए थे कि मैं बहुत सारे पौधे लगाने वाला हूँ, जिनमें से कुछ पौधे ये हैं और कुछ पौधे मैंने पॉट में लगा रखे हैं। आप देख सकते हो इनको मैंने पूरी शेड में अभी रखा है क्योंकि दो ही दिन ही हुआ है इनको लगाए हो, लगाए को। और अभी तीन चार दिन के बाद मैं इनको पूरी धूप में शिफ्ट कर दूंगा, अगर धूप निकलेगी तभी। और उसके साथ ही क्या होगा, इनको एन पी के फर्टिलाइज़र देंगे और इनकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से एकदम होने लगेगी। और ये सभी दोस्तों जो सैपलिंग्स थी पेटूनिया की जो अभी रेडी हो गई हैं, इनको भी अभी हम देखेंगे कि वहाँ पे शिफ्ट कर दें जहाँ पे फुल सनलाइट आती रहेगी और इनको जो फूल भी अच्छे से आएंगे। तो आप देख सकते हो। तो यही दोस्तों कुछ वीडियो थी जिसमें मैंने आपको दिखाना था कि कौन से पौधे मैंने कहाँ पे रखे हुए हैं। और इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। और हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होने लगी है कल से, और जिसके कारण फूलों को अच्छे से सनलाइट नहीं मिल रही है, पर फिर भी जितनी हो सनलाइट तो पौधों को अच्छा है। तो शायद अगर आपके यहाँ पे ऐसी ही चीज़ है जो मैंने पहली वीडियोस बना रखी है उनको ध्यान से देखें, क्योंकि उनमें मैंने इसी पॉइंट्स के बारे में आपको बताया है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। So thank you for watching.